Hello friends, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy में। तो कैसे हैं आप लोग सभी, क्या हाल चाल है? सभी बढ़िया हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। आप लोगों को पता है आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सेल का लेक्चर नंबर टू। सेल का एक लेक्चर कल हो चुका है और सेल आप लोगों का दोस्तों बहुत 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चाहे आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर लीजिए। क्यों? क्योंकि सर आपकी बॉडी में कोई सा भी एक अंग ऐसा नहीं है जहां पर सेल नहीं पाया जाए, कोशिका नहीं पाई जाए। लीवर तो चलो फिर भी यहीं पर पाया जाता है, है ना, कान तो आपका फिर भी यहीं पर पाया जाता है, बट आपकी कोशिका हर जगह होती है। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं हमारा लेक्चर। और आप लोगों की क्लासेस चल रही है थ्योरी, लेकिन आपको पता है एमसीक्यूज की भी आपके लिए बाहर आ रही है, मतलब कमी नहीं है कोई। सर आप लोग बताइए क्या क्या टाइमिंग होती है? तो दोस्तों दोपहर एक बजे हम लोग करते हैं लेट्स क्रैक साइंस, जहां पर साइंस के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करते हैं। दोपहर दो बजे हम लोग चैप्टर वाइज एमसीक्यू करते हैं और इन दोनों ही क्लासेज में आप लोग अपनी रैंक चेक कर सकते हैं। टेस्ट के फॉर्म में होता है, हजारों बच्चों में आपको रैंक मिलती है। तो सर क्या करना पड़ता है, रैंक तो मिलती है, चलो सर कैसे आएगी इस क्लास में? Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करें, गोल सेलेक्ट करें, एसएससी एग्जाम, इसके स्पेशल क्लासेज में आ जाइए। दोस्तों मेरा नाम सर्च करिए नीरज जांगिड़, मुझे आप लोग करें फॉलो, स्पेशल क्लास में आपको क्लास मिल जाएगी। जो भी क्लास आप लोग खोलोगे आप लोगों से पहले कोड पूछा जाता है, कोड आप लोग लगाइए नीरज इलेवन और आप लोग इसको कर दीजिए अनलॉक। समझ गए बात को? ठीक है दोस्तों, अभी आप लोगों को एक साल पे चार महीने का एक्स्ट्रा मिल रहा है, दो साल पे भी चार महीने का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन मिल रहा है, तो आप लोग ये पा सकते हैं। और जो एसएससी और बैंक का दोनों का कॉम्बो चाहता है, पहले प्राइस थी दोस्तों दस हजार दो सौ, अब मात्र मात्र सात हजार नौ सौ निन्यानवे मिल रहा है। कोड लगा लीजिएगा दोस्तों नीरज इलेवन, इस कॉम्बो का प्राइस बढ़ सकता है। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। और किसी भी कैटेगरी में सब्सक्रिप्शन लो, सर मेरा छोटा भाई आईआईटी जेई की तैयारी कर रहा है, उसका सब्सक्रिप्शन लेना है, बिहार वगैरह कोई से भी स्टेट पीएससी के आप लोग पेपर लो, मतलब सब्सक्रिप्शन लो, नीरज इलेवन कोड लगा के आप लोगों को वहां पर डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, स्टार्ट करते हैं सेल यानी कोशिका का लेक्चर नंबर टू पार्ट टू। देखो अब ध्यान से समझो एक छोटी सी बात, ठीक है दोस्तों, सेल है ना चैप्टर, ये आप लोगों का काफी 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 कंफ्यूजिंग चैप्टर बन जाता है। वो कंफ्यूजन होता नहीं है, आप खुद बनाते हो कि सर इसमें आप लोग का लाइसोसोम किसमें पाया जाता है, किसमें नहीं पाया जाता, प्रोकैरियोटिक में क्या होता है क्या नहीं होता, यूकैरियोटिक में क्या होता है क्या नहीं होता, प्लांट में क्लोरोप्लास्ट होता है या नहीं होता, सेल वॉल होती है नहीं होती। तो ऐसे कई क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में पूछा जाता है और आप लोग इतना पढ़ने के बावजूद उसको गलत कर देते हो। क्यों? क्योंकि आप लोग दोस्तों उसको सीक्वेंस में नहीं पढ़ते। आप लोग पहले पढ़ते हो कुछ भी, मतलब पहले आपने उठा के पढ़ लिया, राइबोसोम उठा के पढ़ लिया, अब पता पड़े राइबोसोम उसमें है या नहीं है, कौन सा है, तो आप लोग एक सीक्वेंस में पढ़ोगे ये वाला चैप्टर, कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, तो कल हम लोगों ने सेल के बारे में बात करी थी, कोशिका के बारे में बात करी थी, और मैंने आप लोगों को बताया था, है ना, या पार्ट नंबर टू आज का, तो मैंने आपको बताया था कि जो सेल होती है, कोई भी आप लोगों का ऑर्गेनिज्म हो, कोई भी आपका जीव हो, उनमें कोशिका होगी ही होगी।
ऐसा है ही नहीं कि कोई दोस्तों जीव है, किसी में लाइफ है और उसमें कोशिका ना हो, बिना कोशिका के लाइफ पॉसिबल है ही नहीं। अब दोस्तों कोशिका को हम लोग दो भागों में विभाजित कर सकते हैं उनके स्ट्रक्चर के आधार पर। तो जो कोशिका होती है वो दो प्रकार की होती है, एक तो यूकैरियोटिक सेल यानी यूकैरियोटिक कोशिका और एक होती है दोस्तों प्रोकैरियोटिक सेल यानी प्रोकैरियोटिक कोशिका। इन दोनों में डिफरेंस क्या है दोस्तों? जो सेल होती है ना कोशिका, अभी मैं सिर्फ और सिर्फ आपको एक डिफरेंस बता रहा हूं और आपको मेजर डिफरेंस केवल यही याद रखना है अभी के लिए कि जो कोशिका होती है दोस्तों उसके अंदर एक कोशिका का अंग होता है जिसको हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियस यानी केंद्रक। क्या बोलते हैं दोस्तों? न्यूक्लियस बोलते हैं सर, केंद्रक बोलते हैं। तो जिन कोशिकाओं में एक आपका वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस होगा, बिल्कुल प्रॉपर शेप का एक अच्छे से स्ट्रक्चर वाला न्यूक्लियस होगा, केंद्रक होगा, उसको हम लोग बोलेंगे, उस कोशिका को हम लोग नाम देंगे यूकैरियोटिक कोशिका। ठीक है, तो यूकैरियोटिक कोशिका में आप लोग ध्यान रखेंगे दोस्तों, इनमें केंद्रक होता है। इनमें क्या होता है दोस्तों? केंद्रक होता है। इनमें इनमें क्या होता है सर? केंद्रक होता है। समझ गए बात को? बात करते हैं हम लोग प्रोकैरियोटिक सेल के बारे में, तो उनमें आप लोगों का न्यूक्लियस नहीं होता है, केंद्रक नहीं होता है, या फिर आप लोग बोल सकते हो सर होता भी है तो उसकी प्रॉपर स्ट्रक्चर नहीं होता, एक वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है। ठीक है, आप लोगों से पूछा जाए कि सर ये जो कोशिका है कहां पर पाई जाती है, तो दोस्तों इसमें न्यूक्लियस है, है ना, एक वेल डिफाइंड न्यूक्लियस है, एक सुविकसित केंद्रक है, तो ये उन ऑर्गेनिजम्स में पाई जाएगी जो कि प्रॉपर डेवलप्ड होते हैं, जैसे हम हमारे में पाई जाएगी, प्लांट में भी पाई जाएगी। ठीक है, तो ध्यान रखना दोस्तों ये आप लोग के एनिमल्स में पाई जाती है, हम भी तो एक प्रकार के एनिमल है, एक तो जानवर में पाई जाती है। ठीक है सर, जो प्लांट होते हैं ना पौधे, उनमें पाई जाती है। सर और किन किन में जाई पाई जाती है, कितने एग्जाम्पल याद रखोगे यार, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। इससे बढ़िया आप लोग प्रोकैरियोटिक के याद रख ले। प्रोकैरियोटिक जो कोशिका है केवल और केवल दो में पाई जाती है, इनके अलावा आपको एग्जाम में जो भी दिखे सभी में आप लोग यूकैरियोटिक लगा दीजिएगा। समझ गए? तो आपसे अगर पूछा जाए कि जो प्रोकैरियोटिक सेल होती है होती क्या है, तो दोस्तों इनमें आपका true which do not contain nucleus, दोस्तों जिनमें एक वास्तविक केंद्रक नहीं होता। दोस्तों वास्तविक का मतलब क्या है, एक प्रॉपर शेप वाला नहीं होता, या तो नहीं होगा और होगा तो मतलब एक प्रॉपर शेप नहीं होगी इसकी। ठीक है, तो ये वाली जो सेल होती है किसमें पाई जाती है, इसके बस दो एग्जांपल आप लोग ध्यान रखेंगे, सिर्फ और सिर्फ दो एग्जांपल। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ दो एग्जांपल, इसके अलावा जो भी आपको दिखे एग्जाम में सभी में यूकैरियोटिक लगा देंगे। एक तो दोस्तों बैक्टीरिया, एक तो बैक्टीरिया और एक आर्किया, है ना, दो एग्जांपल ध्यान रखिए, एक तो बैक्टीरिया और एक आर्किया। बैक्टीरिया को हम लोग हिंदी में दोस्तों क्या बोलते हैं, जीवाणु बोलते हैं, ध्यान रखेंगे। तो जीवाणु में और आर्किया में आपकी प्रोकैरियोटिक सेल पाई जाती है। इसके अलावा आपको एग्जाम में जो भी दिखे, प्लांट दिखे, फंगस दिखे, एनिमल दिखे, सभी में कौन सी सेल पाई जाती है, यूकैरियोटिक। दोस्तों एक चीज और ध्यान रखिएगा, मैंने आपको बताया था कल ब्लू ग्रीन एल्गी, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि जो ब्लू ग्रीन एल्गी होता है, नील हरित शैवाल, इनमें कौन सी कोशिका पाई जाती है? अब दोस्तों केवल बैक्टीरिया और आर्किया को छोड़ दे तो जो भी एल्गी, एल्गी दोस्तों हम लोग आगे चल के देखेंगे एक प्लांट ही है, कुछ भी नहीं है। एल्गी जो है वो शैवाल, वो एक प्रकार का प्लांट ही होता है, ठीक है। तो एल्गी हो गया, फंगस हो गया, एनिमल हो गया, ह्यूमंस हो गए, सभी प्लांट हो गए, कौन सी कोशिका पाई जाती है? यूकैरियोटिक, ठीक है। तो आप लोगों का आंसर क्या होगा? आप लोग सोचेंगे कि सर इसमें यूकैरियोटिक कोशिका होगी, बट मैंने आपको बताया था कि जो ब्लू ग्रीन एल्गी है इसका रियल नाम क्या है? साइनोबैक्टीरिया है, साइनोबैक्टीरिया है। तो ये ब्लू ग्रीन जो एल्गी है ना वो क्या है, वो क्या है दोस्तों? वो एक बैक्टीरिया है, एक जीवाणु है, ठीक है, जिसका नाम क्या है? साइनोबैक्टीरिया। तो इसका नाम हम लोग ब्लू ग्रीन एल्गी क्यों बोल रहे हैं, नील हरी शैवाल? क्योंकि ये दिखता कैसे जैसे है आपका ब्लू ग्रीन मतलब एक एल्गी की जैसे दिखता है, एक शैवाल की जैसे, इसीलिए हमने साइनोबैक्टीरिया का नाम ब्लू ग्रीन एल्गी रख दिया। बट है तो ये बैक्टीरिया, और अगर ये बैक्टीरिया होगा तो इसमें कौन सी कोशिका पाई जाएगी दोस्तों? प्रोकैरियोटिक सेल पाई जाएगी, प्रोकैरियोटिक कोशिका पाई जाएगी। यहां तक बात क्लियर है दोस्तों? यहां तक में कोई दिक्कत नहीं है ना आपको? चले आगे, चलिए। यहां तक किसी को कोई डाउट? हमें केवल और केवल एक चीज पता पड़ा है, हम लोग कुछ जानते ही नहीं है सेल वॉल, माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है। हमको बस एक चीज पता पड़ी है कि जो प्रोकैरियोटिक सेल होती है उनमें न्यूक्लियस यानी केंद्रक नहीं होता है, और जो यूकैरियोटिक सेल होती है उनमें न्यूक्लियस यानी केंद्रक होता है। और दूसरी चीज हमको यह पता पड़ी है कि बैक्टीरिया और आर्किया में आप लोगों के प्रोकैरियोटिक सेल होती है, इसके अलावा सभी में आपकी यूकैरियोटिक सेल होती है, इसके अलावा हमको कुछ भी नहीं पता, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं यूकैरियोट और प्रोकैरियोट में। दोस्तों प्रोकैरियोट कौन, क्या बोलोगे, किसको बोलोगे? तो ऐसे जीव जिनमें प्रोकैरियोटिक सेल पाई जाती है उनको प्रोकैरियोट बोलते हैं, और ऐसे जीव जिनमें यूकैरियोटिक सेल पाई जाती है उनको यूकैरियोट बोलते हैं। तो हम क्या है, प्रोकैरियोट है या यूकैरियोट है? सर बैक्टीरिया और आर्किया को सभी को छोड़ के यूकैरियोट, सारे के सारे यूकैरियोट है। अब दोस्तों आप लोगों से एग्जाम में पूछा जाता है इनके स्ट्रक्चर से रिलेटेड क्वेश्चन कि बताओ राइबोसोम किसमें पाया जाएगा, बताओ दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया किसमें पाया जाएगा, बताओ सेल वॉल किसमें पाई जाएगी, बताओ सेल मेम्ब्रेन किसमें पाई जाएगी। और हम लोग बहुत बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है। अगर आपको कंफ्यूजन होना ही है तो डायग्राम देख सकते हो आप, आपको समझ ही नहीं आ रहा किसमें क्या है, ये क्या है, कुछ समझ में आ रहा है क्या? मेरे को तो कुछ समझ में आ नहीं रहा। तो आइए दोस्तों हम लोग डिफरेंस करना स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल एक सीक्वेंस में पढ़ोगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो मैं आप लोगों को, अच्छा मुझे बताओ किसमें चीजें ज्यादा पाई जाएगी, प्रोकैरियोटिक वाले में चीजें ज्यादा पाई जाएगी या यूकैरियोटिक वाले में? बस मुझे तो आप लोग ये बता दो, मुझे तो आप लोग बस ये बता दो कि जो प्रोकैरियोटिक सेल होगी, प्रोकैरियोटिक कोशिका होगी, इसमें चीजें ज्यादा होगी, मतलब है ना ribosome, lysosome, cell wall, cell membrane, mitochondria, cytoplasm, nucleus, बहुत सारी चीजें मिला दो, तो वो सबसे ज्यादा चीजें किसमें होगी, प्रोकैरियोटिक में होगी, यूकैरियोटिक में?
सर यूकैरियोटिक एक ज्यादा अच्छी सेल है, इसमें देखो न्यूक्लियस भी पाया जा रहा है। तो दोस्तों यूकैरियोटिक में ज्यादा चीजें होती है, बस आप लोग ये ध्यान रखो। अब वो कौन सी चीज ज्यादा होती है, आइए इस चीज को समझते हैं। तो सबसे पहले क्या मैं आपको प्रोकैरियोटिक सेल के बारे में बता दूं? क्या मैं आपको सिर्फ उन चीजों के बारे में बताऊंगा जो प्रोकैरियोटिक सेल में पाई जाती है, प्रोकैरियोटिक कोशिका में पाई जाती है, वो यूकैरियोटिक में भी होगी। अरे जो चीजें प्रोकैरियोटिक में है वो यूकैरियोटिक में भी होगी, बट कुछ चीजें ऐसी है जो केवल और केवल यूकैरियोटिक में पाई जाती है। समझ रहे हो बात को? तो मैं केवल और केवल सबसे पहले आपको पढ़ाऊंगा प्रोकैरियोटिक सेल यानी प्रोकैरियोटिक कोशिका। इस प्रोकैरियोटिक कोशिका में मैं जितनी भी चीजें बताऊं वो आप लोग ध्यान रखेंगे, केवल और केवल आपकी प्रोकैरियोटिक में और यूकैरियोटिक में पाई जाती है। जो चीजें मैं नहीं बता रहा, जैसे मैं अभी पढ़ाऊंगा प्रोकैरियोटिक के बारे में तो मैं माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में नहीं पढ़ाऊंगा आपको, तो आप लोग समझ जाओगे कि माइटोकॉन्ड्रिया प्रोकैरियोटिक में नहीं पाया जाता। जब मैं आपको लाइजो ये प्रोकैरियोटिक पढ़ाऊंगा, मैं आपको लाइसोसोम के बारे में नहीं बताऊंगा, तो आप लोग समझ जाओगे कि ठीक है सर, जो लाइसोसोम है वो प्रोकैरियोटिक में नहीं पाया जाता, यूकैरियोटिक में पाया जाता है। समझ आ रही है मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? जब मैं आपको प्रोकैरियोटिक पढ़ाऊंगा, मैं आपको न्यूक्लियस के बारे में नहीं पढ़ाऊंगा, केंद्रक के बारे में नहीं पढ़ाऊंगा, तो आपको ध्यान रखना है सर ने नहीं पढ़ाया, इसका मतलब नहीं पाया जाता है। हम लोग आगे पढ़ेंगे यूकैरियोटिक में, ठीक है। तो सबसे पहले आज हम लोग पढ़ेंगे केवल और केवल किसके बारे में दोस्तों, प्रोकैरियोटिक सेल के बारे में, प्रोकैरियोटिक कोशिका के बारे में, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, इसकी संरचना कैसी होती है, इसमें क्या क्या चीजें पाई जाती है। और आप लोगों को सभी को पता है मेरे दोस्तों, बैक्टीरिया में किस प्रकार की कोशिका होती है, कौन सी कोशिका होती है सर? प्रोकैरियोटिक सेल होती है ना। तो आ जाइए मैं आपको बैक्टीरिया की सेल के बारे में बता रहा हूं कि जीवाणु की कोशिका कैसी होती है। तो अल्टीमेटली हम लोग प्रोकैरियोटिक कोशिका के बारे में पढ़ रहे हैं। बात क्लियर है दोस्तों? बात क्लियर है? ठीक है, ठीक है। तो सर आप लोगों को ध्यान रखना है, कोई भी कोशिका होती है ना, कोई भी कोशिका होती है, कोई भी कोशिका होती है, तो इसके सबसे बाहर में एक क्या होती है दोस्तों, इसके सबसे बाहर में एक लेयर होती है, सबसे बाहर में एक लेयर होती है दोस्तों। इस लेयर को, इस परत को, कोशिका की कोई भी कोशिका लो, इसके सबसे भारी वाली जो परत होती है ना, इसको हम लोग बोलते हैं सेल वॉल। इसको क्या बोलते हैं? Cell wall. ध्यान आ गया, लिख लो, ध्यान से समझो, बहुत बहुत आसानी से हम लोग इस चैप्टर को पढ़ लेंगे, आपको कोई डाउट ही नहीं बचेगा। सेल वॉल यानी सर कोशिका भित्ति। दोस्तों मैंने आप लोगों को क्या चीज बताई, ध्यान से देखो, कौन सी सेल के बारे में बात कर रहे हैं, प्रोकैरियोटिक सेल में। तो अगर आप लोगों से कोई एग्जाम में पूछे कि क्या प्रोकैरियोटिक सेल में सेल वॉल पाई जाती है क्या, कोशिका भित्ति, क्या जवाब होगा? क्या मैं पढ़ा रहा हूं क्या आपको? हाँ सर आपने पढ़ाया है, तो आपको बोलना है हाँ प्रोकैरियोटिक सेल में, प्रोकैरियोटिक कोशिका में सेल वॉल पाई जाती है, कोशिका भित्ति पाई जाती है। आप लोगों से एग्जाम में पूछ ले कि बैक्टीरिया में सेल वॉल पाई जाती है क्या, आपको पता है बैक्टीरिया में कौन सी सेल होती है, प्रोकैरियोटिक सेल होती है, तो हाँ सर बैक्टीरिया में सेल वॉल पाई जाती है, कोशिका भित्ति पाई जाती है। क्लियर है? कोई समस्या यहां तक नहीं है।
दोस्तों जो चीजें प्रोकैरियोटिक में पाई जाती है वो चीजें आपके यूकैरियोटिक में भी पाई जाती है। यानी अगर आप लोगों से कोई पूछे कि क्या यूकैरियोटिक जो सेल होती है उसमें सेल वॉल पाई जाती है क्या, आप लोग बोलेंगे हाँ पाई जाती है। कुछ कुछ एक्सेप्शन होंगे वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। इन जनरल आप लोग ध्यान रखो, इन जनरल हाँ प्रोकैरियोटिक में सेल वॉल पाई जाती है। जो चीजें प्रोकैरियोटिक में वो आपकी यूकैरियोटिक में भी है, ठीक है। दोस्तों आपने कोई भी सेल ली, इसके सबसे बाहरी वाली लेयर को आपने नाम दिया सेल वॉल यानी कोशिका भित्ति। दोस्तों इसके अंदर एक और लेयर होती है, इसके अंदर एक और लेयर होती है, इसके अंदर एक और लेयर होती है। इस लेयर को, जो अंदर वाली जो लेयर होती है, इसको हम लोग बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन। ध्यान से समझोगे क्या बोलते हो, इसको हम लोग बोलते हैं सर सेल मेम्ब्रेन, और इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं कोशिका झिल्ली। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए कि क्या कोशिका झिल्ली पाई जाती है क्या प्रोकैरियोटिक में, अरे हाँ पाई जाती है, तभी तो मैं पढ़ा रहा हूं। इसका क्या दूसरा नाम है क्या? इसका दूसरा नाम है दोस्तों प्लाज्मा। इसका दूसरा नाम क्या है? प्लाज्मा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, यानी इसका दूसरा नाम दोस्तों प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी है, और हिंदी में इसको आप लोग बोलोगे कि सर प्लाज्मा झिल्ली भी इसका दूसरा नाम है। कोई डाउट, कोई समस्या नहीं है। चलो हमने दो चीजों के बारे में बात करी, एक तो सेल वॉल के बारे में और एक सेल मेम्ब्रेन जिसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी बोलते हैं। आइए इसको समझते हैं किनका क्या क्या काम होता है, ठीक है। तो आप लोग हेडिंग डाल लीजिए सेल वॉल यानी कोशिका भित्ति, ठीक है, ठीक। दोस्तों सेल वॉल के बारे में आप लोग क्या बोलना चाहोगे? क्या ये आपकी सेल की सबसे भारी वाली परत है क्या? आउटर मोस्ट लेयर है क्या? क्या ये आउटर मोस्ट लेयर है क्या सेल की? बिल्कुल ठीक है। मेरे प्यारे दोस्तों ध्यान रखो, आप लोगों की जो प्रोकैरियोटिक सेल होती है उसमें जो जो चीजें होगी ना, जो जो चीजें होगी वो आपकी यूकैरियोटिक सेल में भी होगी। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए कि यूकैरियोटिक सेल की सबसे भारी वाली जो लेयर होती है उसका नाम क्या होता है, उसका नाम क्या होता है, आप लोग बोलेंगे सेल वॉल, ठीक है। दोस्तों इस यूकैरियोटिक सेल किस किस यूकैरियोटिक सेल किसमें होती है? सर बैक्टीरिया और आर्किया सबको छोड़ के, सबको छोड़ के इसमें कौन सी सेल होती है, कौन सी सेल होती है? यूकैरियोटिक सेल होती है। यानी यूकैरियोटिक सेल किसमें होती है? प्लांट में होती है, ठीक है। और एग्जांपल दो सर, एनिमल में होगी। बैक्टीरिया और आप लोगों का दोस्तों ध्यान से रखो, बैक्टीरिया को और आर्किया को सबको छोड़ के जो भी बचा सभी में यूकैरियोटिक सेल होती है। तो प्लांट में होती है, एनिमल में होती है, फंगस में होती है, होती है नहीं होती है? ठीक है सर, होती है, ठीक है। मेरे प्यारे दोस्तों ध्यान से आप लोग समझिएगा, जो चीजें प्रोकैरियोटिक में होती है वो चीजें यूकैरियोटिक में भी होती है। यूकैरियोटिक डेवलप्ड है ना, यूकैरियोटिक डेवलप्ड है, तो जो चीजें प्रोकैरियोटिक में है वो तो है ही, और साथ में इसके पास में कुछ एक्स्ट्रा चीजें भी है, ठीक है। बट दोस्तों यहां पर एक चक्कर पड़ गया, क्या? जो एनिमल होते हैं ना, एनिमल, जैसे हम भी एक प्रकार के एनिमल है, एनिमल में सर सेल वॉल नहीं पाई जाती है, एनिमल में सेल वॉल नहीं पाई जाती, सेल वॉल नहीं पाई जाती यार। भगवान ने आपको सब कुछ दिया है, आपको देखो दो हाथ दिए हैं, दो आपको पैर दिए हैं, लेकिन दोस्तों आपको क्या दिया है, एक कमी दे दी है। आपके सेल में दोस्तों सेल वॉल नहीं होती। हाँ, प्लांट की सेल में होती है, फंगस की में होती है, बट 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 एनिमल में सेल वॉल नहीं होती है। इतनी सी बात आप लोग ध्यान रखिएगा। चलो मेरे कुछ जवाब दीजिए आप लोग। मैंने आपको बोला कि जो बैक्टीरिया होते हैं ना, जीवाणु, उसकी सब, उसकी कोशिका की सबसे भारी वाली परत को क्या बोलोगे? आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि भैया जो बैक्टीरिया होता है वो प्रोकैरियोटिक सेल होती है, ठीक है, और दोस्तों सबसे भारी वाली जो लेयर होती है उसको सेल वॉल बोलते हैं। क्या आपकी प्रोकैरियोटिक सेल में पाई जाती है? कि बिल्कुल पाई जाती है। और जो चीजें प्रोकैरियोटिक में होती है वो यूकैरियोटिक में भी होती है, यानी प्लांट में भी सेल वॉल पाई जाएगी, फंगस में भी पाई जाएगी, एनिमल, एनिमल एक एक्सेप्शन है, एनिमल में सेल वॉल नहीं होती है। क्लियर है? ये चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। सर मुझे बताओ, आपने बताया कि सेल की सबसे भारी वाली परत को आपने नाम दिया सेल वॉल, कोशिका भित्ति, ठीक है। तो सर इसका काम क्या होता है, इसका वर्क क्या होता है, इसका वर्क बताओ पहले तो, इसका वर्क क्या होता है दोस्तों? इसका वर्क होता है प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। इसका वर्क होता है प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, प्रोटेक्शन यानी सुरक्षा प्रदान करना। सर किसको सुरक्षा प्रदान करना, किसको सुरक्षा प्रदान करना, इसके अंदर जो भी चीजें होगी, इसके अंदर दोस्तों जो भी चीजें होगी, जैसे मान लो इसके अंदर एक वो होता है जिसको बोलते हैं हम लोग, एक लिक्विड होता है जिसको बोलते हैं साइटोप्लाज्म, कोशिका द्रव्य। इसके अंदर जो भी पार्ट है ना, जो भी अंग है, उसको सुरक्षा प्रदान कर रहा है, ठीक है। आपके मन में एक क्वेश्चन आएगा, आपके मन में एक क्वेश्चन आएगा, क्या सर हमारे सेल के अंदर जो चीजें हैं उनको क्या सुरक्षा की जरूरत नहीं है क्या? उनको भी तो जरूरत है ना, हमारी कोशिका के अंदर जो है। दोस्तों ध्यान रखो, ये देखो आपके हाथ की एक कोशिका उठाइए, उस कोशिका के अंदर की बात कर रहा हूं, उस कोशिका के अंदर बहुत सारी चीजें होती है। तो कोशिका के अंदर जितनी भी चीजें होती है उसको दोस्तों प्रोटेक्शन मिलता है सेल वॉल से, कोशिका भित्ति से। बट सर हमारे तो सेल वॉल है ही नहीं, कोशिका भित्ति है ही नहीं, तो हमको प्रोटेक्शन तो मिलेगा ही नहीं। मतलब हमारी कोशिका के अंदर जो भी चीजें है उसको तो प्रोटेक्शन मिलेगा ही नहीं। आ जाओ, मिलेगा। देखो ध्यान रखो, प्रोटेक्शन मिलता है। प्रोटेक्शन किससे मिलता है? प्रोटेक्शन किससे मिलता है? एक्स्ट्रा लाइट से, एक्स्ट्रा लाइट से यानी एक्स्ट्रा प्रकाश से, प्रकाश से, ठीक है सर। और एक्स्ट्रा हीट से, एक्स्ट्रा हीट से यानी अधिक उष्मा से।
दोस्तों बाहर धूप हो रही है, आप तो घर के अंदर आ जाओगे, लेकिन जो प्लांट है उनको तो धूप में रहना पड़ेगा ना। दोस्तों जो एनिमल होते हैं उनको अगर कोई बारिश वगैरह आई, वो तो मतलब धूप वगैरह आई, बहुत ज्यादा धूप आ रही है, तो वो कहां पर आ जाएंगे, पेड़ के नीचे आ जाएंगे। बट प्लांट को तो वहीं पर रहना पड़ेगा ना। तो मुझे बताओ प्लांट में तो चलो सेल वॉल होनी चाहिए, आप लोग मुझे बताओ एनिमल में सेल वॉल की जरूरत है क्या? एनिमल में सेल वॉल की जरूरत नहीं है, क्योंकि सर वो छाया में आ जाएंगे। ठीक है, तो सिंपल सा ऐसे ध्यान रखो, एनिमल में सेल वॉल नहीं होती है, बाकी सब में होती है। प्रोकैरियोटिक सेल में भी होती है, यूकैरियोटिक सेल में भी होती है, बट यूकैरियोटिक सेल में जो अपने एनिमल है ना उनमें नहीं होती, बाकी सब में होती है। ठीक है, ठीक है सर प्लांट में होगी क्या? अरे बिल्कुल होगी। जो प्लांट होगा किससे मिलकर बना होगा? प्लांट सर बहुत सारे कोशिकाओं से मिलकर बना होगा। इसके दोस्तों एक सेल को देखो, इसके एक सेल के बाहर ही देख पा रहे हो ये जो आवरण है, इसको हम लोग बोलते हैं सेल वॉल, कोशिका भित्ति। हाँ, तो प्लांट में सेल वॉल पाई जाती है। आप लोगों से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो सेल वॉल होती है ना, इसका नेचर कैसा होता है, इसकी प्रकृति कैसी होती है, इसका नेचर क्लियर है, इसका नेचर कैसा होता है दोस्तों? इसका नेचर क्या होता है? अर्धपारगम्य, अर्धपारगम्य यानी सेमी परमेबल। ठीक है, सेमी परमेबल का मतलब क्या है दोस्तों? चलो इसका एक बार नेचर छोड़ो, एक बार इसका नेचर छोड़ो, एक बार नेक्स्ट पॉइंट पे आओ, हम लोग नेचर के बारे में थोड़ी देर में बात करेंगे। इसका दोस्तों आप लोगों से वर्क पूछा जाए, वर्क पूछा जाए तो वर्क मैंने आपको बता दिया, ये क्या कर रहा है दोस्तों, प्रोटेक्शन दे रहा है। ये क्या दे रहा है? ये प्रोटेक्शन दे रहा है, यानी सुरक्षा दे रहा है। क्या दे रहा है? प्रोटेक्शन यानी सुरक्षा दे रहा है। ठीक है, क्लियर, कोई समस्या कोई दिक्कत नहीं है। अब आप लोग ध्यान रखेंगे एक छोटी सी बात, एक छोटी सी बात आप लोग ध्यान रखेंगे, क्या सेल वॉल के बारे में कुछ फैक्ट्स है जो आप लोग को ध्यान रखना है। क्या ध्यान रखना है? पहला फैक्ट्स, क्या मैं सही बोला हूं क्या? पहला फैक्ट क्या है? माइकोप्लाज्मा में कोशिका भित्ति नहीं होती है। सर ये क्या बात हो गई? मैंने कल आप लोगों को बताया था कि जो आपका माइकोप्लाज्मा होता है क्या होता है, जरा मुझे बताओ। मैंने आपको बताया था कि जो माइकोप्लाज्मा होता है वो क्या होता है? अरे माइकोप्लाज्मा क्या होता है बताया था क्या मैंने? बिल्कुल सर आपने बताया था माइकोप्लाज्मा एक प्रकार का बैक्टीरिया होता है, एक प्रकार का बैक्टीरिया होता है, एक प्रकार का जीवाणु। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये माइकोप्लाज्मा क्या है, आपका स्मॉलेस्ट बैक्टीरिया है, सबसे छोटा बैक्टीरिया है। ठीक है, आपको अगर पूछा जाए कि माइकोप्लाज्मा में क्या सेल वॉल पाई जाती है क्या, आप लोग बोलेंगे जितने भी बैक्टीरिया है सब में सेल वॉल पाई जाती है, तो माइकोप्लाज्मा में भी पाई जाएगी। लेकिन दोस्तों एक एक्सेप्शन है, आपको ध्यान रखना है कि जो माइकोप्लाज्मा है, माइकोप्लाज्मा बैक्टीरिया होने के बावजूद, माइकोप्लाज्मा जो है वो बैक्टीरिया होने के बावजूद इनमें दोस्तों सेल वॉल नहीं होती है, कोशिका भित्ति नहीं होती है। ध्यान रखोगे क्या आप लोग? ध्यान रख लोगे?
आपका जो माइकोप्लाज्मा है वो एक बैक्टीरिया है, एक जीवाणु है। सभी बैक्टीरिया में, बैक्टीरिया में कौन सी सेल होती है? प्रोकैरियोटिक सेल होती है। प्रोकैरियोटिक सेल में दोस्तों सेल वॉल पाई जाती है, सभी प्रोकैरियोटिक सेल वालों में सेल वॉल पाई जाती है। बट आप लोगों का जो माइकोप्लाज्मा है वो एक ऐसा बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया है तो प्रोकैरियोटिक पाई जाएगी और सभी प्रोकैरियोटिक में सेल वॉल होती है, बट माइकोप्लाज्मा में सेल वॉल नहीं होती है, कोशिका भित्ति नहीं होती है। ध्यान रखोगे, ठीक है। दूसरी बात क्या है दोस्तों, मैंने बात बताई जो जंतु होते हैं, एनिमल होते हैं, एनिमल में किस प्रकार की सेल होती है? यूकैरियोटिक सेल होती है। और दोस्तों जो प्रोकैरियोटिक सेल वालों के पास में जो सामान होता है वो यूकैरियोटिक सेल वालों के पास में भी होता है। प्रोकैरियोटिक वालों के पास में क्या था? सेल वॉल था, कोशिका, ये कोशिका भित्ति थी। आप लोग बोलेंगे सर यूकैरियोटिक वालों के पास में होगा कि इनके पास में भी होगा? लेकिन दोस्तों ध्यान रखेंगे, ध्यान रखेंगे, आप लोगों का जो एनिमल है ना, इनमें सेल वॉल नहीं होती है, कोशिका भित्ति नहीं होती है। क्यों? क्योंकि ये अपनी रक्षा कर सकते हैं, धूप आएंगे तो अंदर आ जाएंगे, इनको सेल वॉल की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब बात आती है मेरे दोस्तों की जो सेल वॉल होता है ना, इसका कंपोजिशन क्या होता है, इसका संगठन बना किससे होता है, बना बनता किससे है ना, सेल वॉल आपका बनता किससे है भाई? कार्बोहाइड्रेट का बना होता है, प्रोटीन का बना होता है, फैट का बना होता है, किसका बना होता है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। अच्छा पहले मुझे बताओ, मैं आप लोगों को तीन चीजें बता रहा हूं, क्या इसमें सेल वॉल पाई जाएगी क्या? मुझे बताओ क्या प्लांट में सेल वॉल पाई जाएगी क्या? हाँ या ना करके बताइए। प्लांट में सेल वॉल पाई जाएगी क्या? बताओ। एक मैंने आप लोगों से पूछा बैक्टीरिया में पाई जाएगी क्या, एक मैंने आप लोगों से पूछा फंगस में पाई जाएगी क्या। दोस्तों बैक्टीरिया में किस प्रकार की कोशिका होती है? सर प्रोकैरियोटिक सेल होती है, प्रोकैरियोटिक कोशिका होती है। क्या प्रोकैरियोटिक सेल में सेल वॉल होती है क्या, कोशिका भित्ति? जी सर, प्रोकैरियोटिक सेल में कोशिका भित्ति होती है, सेल वॉल होती है, तो हाँ सर बैक्टीरिया में पाई जाएगी। बस एक बैक्टीरिया ऐसा है जिसका नाम है माइकोप्लाज्मा, इसमें नहीं पाई जाती, बाकी तो सभी बैक्टीरिया में पाई जाती है ना, ठीक है। दोस्तों मैंने आप लोगों को एक चीज बताई थी कि जो चीजें प्रोकैरियोटिक सेल के पास में होती है वो यूकैरियोटिक सेल के पास में भी होती है। तो क्या आप लोगों के प्लांट में सेल वॉल होगी क्या? बिल्कुल सर होगी। फंगस में सेल वॉल होगी क्या? बिल्कुल होगी। फंगस में कौन सी सेल होती है? आपकी यूकैरियोटिक होती है। एनिमल में होगी क्या? सर एनिमल में नहीं होगी, बस एनिमल में नहीं होगी, बाकी इन तीनों में होगी, ठीक है। तो अगर बैक्टीरिया में सेल वॉल है, ये आप लोगों का दोस्तों ये कौन, प्लांट में सेल वॉल है, फंगस में सेल वॉल है, तो किसी ना किसी से तो बना होगा। तो आइए आप लोगों से पूछा जाता है इनके कंपोजिशन के बारे में। तो यहां पर मैं ऑर्गेनिज्म लिख देता हूं। सबसे पहले बात करेंगे प्लांट की सेल वॉल किसकी बनी होती है, फिर बात करेंगे बैक्टीरिया की सेल वॉल किसकी बनी होती है, फिर बात करेंगे फंगस की सेल वॉल किसकी बनी होती है। तो दोस्तों बात करें प्लांट की यानी पादप की, तो आपको ध्यान रखना है प्लांट की जो सेल वॉल होती है वो किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की बनी होती है। किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की। अगर आप लोगों से पूछे ये सेल्यूलोज क्या होता है दोस्तों, ये एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है, ये एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक है, ठीक है।
दोस्तों जो बैक्टीरिया होती है इसकी सेल वॉल किसकी बनी होती है? इसकी सेल वॉल बनी होती है पैक्टिन की। सर ये पैक्टिन क्या है दोस्तों? ये एक मिक्सचर होता है किसका? प्रोटीन का, प्रोटीन का प्लस कार्बोहाइड्रेट का। समझ गए क्या? ठीक है। सर ये फंगस क्या होता है, कवक क्या होता है? ये कवक की जो सेल वॉल होती है किसकी बनी होती है? काइटिन की बनी होती है ना, इसको चिटिन नहीं बोलेंगे, काइटिन बोलेंगे। तो काइटिन क्या होता है दोस्तों? ये भी एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है, ये भी एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है। यहां तक कोई डाउट है थम्स अप करके बताइए, अगर सारी चीजें समझ में आ गई, कोई डाउट है तो कमेंट करके बताओ, बताओ जल्दी से। क्लियर? ठीक है। अब दोस्तों आप लोगों से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, आप लोग गलत कर देते हो। सर क्या क्वेश्चन पूछा जाता है? मैं आपको बता दूं क्वेश्चन क्या पूछा जाता है। आप लोगों से क्वेश्चन में पूछा जाता है जो एनिमल होता है ना, एनिमल, एनिमल, एनिमल सेल की सबसे बाहरी लेयर को क्या बोलोगे? एनिमल सेल की सबसे बाहरी लेयर को क्या बोलोगे? ये आप लोगों से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। और जैसे ही आप लोग देखते हो सेल की सबसे भारी लेयर सेल वॉल होती है, कोशिका भित्ति, आप कर देते हो ऐसे, एग्जामिनर कर देता है ऐसे। क्यों मेरे दोस्तों? क्योंकि सबसे भारी वाली जो लेयर होती है किसी भी सेल की वो होती है सेल वॉल, और इसके जो अंदर लेयर होती है इसको, ये वाली लेयर कौन सी होती है? Cell membrane. दोस्तों हमारे में सेल वॉल तो पाई नहीं जाती है, अरे हमारे में सेल वॉल तो पाई नहीं जाती, तो सेल वॉल को हटा दूं क्या? सेल वॉल को हटा दूं क्या? हटा दिया तो बचाओ क्या, बताओ क्या बचा? Cell membrane. तो जो भी एनिमल होते हैं इनकी सेल की सबसे भारी वाली जो लेयर होती है वो कौन सी होती है मेरे दोस्तों? सेल मेम्ब्रेन होती है, यानी कोशिका झिल्ली होती है, ना कि कोशिका भित्ति। ये बात क्लियर है क्या? कोशिका झिल्ली होती है। चले आगे चलो। तो ये मैंने बात बताई आप लोगों को सेल वॉल के बारे में। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं दोस्तों प्लाज्मा मेम्ब्रेन, या आप लोग इसको सेल मेम्ब्रेन बोल सकते हो, ठीक है। इधर आ जाओ। तो ये आप लोगों की दोस्तों सेल थी, कोई सी भी सेल की सबसे भारी वाली लेयर को आपने बोला सेल वॉल, कोशिका भित्ति। इसके जो अंदर वाली लेयर होती है इसको हम लोग बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन, इसको हम लोग बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन, यानी कोशिका झिल्ली, ठीक है, ठीक है, ठीक है सर। दोस्तों आप लोग ध्यान रखेंगे, आप लोगों से पूछा जाए ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन क्या होता है, तो आप लोग मुझे बताओ क्या सेल वॉल किस किस में पाई जाती है? बताओ, अभी अभी मैंने बताया आप लोगों को सेल वॉल किस किस में पाई जा रही है, बताओ जल्दी से कमेंट करके बताओ सर ये सेल वॉल किस किस में पाई जा रही थी। अरे जल्दी से बताओ कमेंट करके, सेल वॉल किस किस में पाई जा रही थी? सर सेल वॉल पाई जा रही थी किस किस में? बैक्टीरिया में पाई जा रही थी क्या?
अरे बताया था कि बैक्टीरिया की सेल वॉल किसकी बनी होती है? पैक्टिन की बनी होती है। प्लांट में पाई जाती थी क्या? बिल्कुल बताया था कि प्लांट की सेल वॉल सेल्यूलोज की बनी होती है। फंगस में पाई जाती है, बताया था क्या फंगस की सेल वॉल काइटिन की बनी होती है। तो दोस्तों अगर आपके बैक्टीरिया में सेल वॉल होती है, प्लांट में होती है, फंगस में होती है, तो दोस्तों आप लोगों से पूछा जाए इनकी कोशिका की दूसरी सतह कौन सी होती है, दूसरी लेयर कौन सी होती है, तो वो आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी, क्योंकि इनमें सेल वॉल होती है तो दूसरे नंबर पे आएगी ये। जबकि अगर आप लोगों से पूछा जाए कि आपका जो एनिमल होती है, जो जंतु होता है, उनकी सेल जो होती है उनकी सबसे भारी वाली लेयर कौन सी होती है, तो उनकी सबसे भारी वाली होती है। जबकि जो आपके बैक्टीरिया होते हैं, फंगस होते हैं, प्लांट, उनकी दूसरी सतह होती है। क्लियर है क्या? और आप लोग को ध्यान रखना जो जंतु कोशिका होती है उसके सबसे भारी वाली सतह होती है, क्योंकि इनमें सेल वॉल होती नहीं है। सेल वॉल दोस्तों नहीं होगी तो इनके सबसे भारी वाली कौन सी होगी? सेल मेम्ब्रेन होगी। बात क्लियर है क्या? सर जी आपने पढ़ाया था वो सेल वॉल की नेचर पर। दोस्तों ये सेल वॉल जो है ना आप लोगों का, ध्यान से समझो, cell wall permeable, semi permeable, अभी मैं बता दूंगा दोनों के नेचर, टेंशन मत लो। इधर ध्यान दो, शायद गलत लिखा होता है इसलिए मैंने वहां पर छोड़ा, वो गलत लिखा हुआ है, अभी इसको छोड़ो, दोनों के नेचर एक साथ बता दूंगा, टेंशन मत लो। इधर बात क्लियर है? चले ठीक है। नेक्स्ट आप लोगों को ध्यान रखना है कि सर इसका कंपोजिशन क्या होता है, ये किसकी बनी होती है। जैसे आपने बताया बैक्टीरिया की सेल वॉल पैक्टिन की बनी होती है, आपके फंगस की काइटिन की बनी होती है, प्लांट की सेल्यूलोज की होती है। तो आप लोगों से अगर पूछा जाए कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, ये सेल मेम्ब्रेन किसकी बनी होती है, आपका आंसर क्या होगा दोस्तों? आपका आंसर क्या होगा? ये बनी होती है सर फॉस्फोलिपिड की। अब ये सर फॉस्फोलिपिड क्या होता है? ये फॉस्फोलिपिड क्या होता है? आपने लिपिड का नाम सुना है, लिपिड होता है आप लोग का फैट को ही हम लोग लिपिड बोलते हैं। लिपिड किसको बोलते हैं सर? फैट को ही हम लोग क्या बोलते हैं? लिपिड बोलते हैं। तो यहां पर दोस्तों लिपिड के साथ में एक चीज आ रही है फॉस्फो। तो फॉस्फोलिपिड किसको बोलोगे दोस्तों? ऐसा फैट जिसमें फॉस्फेट ग्रुप जुड़ा हो, जिसमें फॉस्फेट ग्रुप जुड़ा हो, जिसमें फॉस्फेट ग्रुप जुड़ा हो। और दोस्तों ऐसा फैट जिसमें फॉस्फेट ग्रुप जुड़ा होता है उसको हम लोग बोलते हैं फॉस्फोलिपिड। अब आप लोग बोलेंगे सर ये फॉस्फोलिपिड की बनी तो होती है, लेकिन किसकी सेल मेम्ब्रेन बनी होती है फॉस्फोलिपिड की? बैक्टीरिया की होती है, प्लांट की होती है, एनिमल की होती है, या फिर आप लोग मान लीजिए प्लांट की होती है। दोस्तों सभी की, सभी की जो आप लोगों की सेल मेम्ब्रेन होती है या प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, किसकी बनी होती है? फॉस्फोलिपिड की बनी होती है। क्लियर है क्या? तो it is made up of phospholipid. Clear है क्या? अब बात करते हैं दोस्तों इसकी नेचर की। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं इसकी नेचर की। इसका नेचर कैसा होता है दोस्तों? एक चीज आप लोग मुझे बताओ, ठीक है, देखो इसका जो नेचर होता है, होता क्या है, जैसे ये हो गई आप लोग की सेल वॉल, ये हो गई आप लोग की सेल वॉल, ठीक है, इधर लिख देता हूं मैं, इधर आओ, सेल वॉल की, इधर आओ, कहां गया, कहां गया सेल वॉल के बारे में, ठीक है, इधर सेमी परमेबल लिखा था, इसको काट दो, है ना, गलत लिखा हुआ है ना, गलत लिखा हुआ है, इसको काट दो। इधर दोनों को एक साथ बताता हूं मैं, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, ठीक है। ये हो गई दोस्तों आप लोग की सेल वॉल। इसके अंदर होती है आप लोग की सेल मेम्ब्रेन, है ना, सेल मेम्ब्रेन होती है, इसके अंदर होती है आप लोग की सेल मेम्ब्रेन। क्लियर है क्या? क्लियर, ठीक है दोस्तों। सेल मेम्ब्रेन को मैंने कैसे बनाया, ध्यान से देखो, सेल मेम्ब्रेन से को मैंने कैसे बनाया, ऐसे बनाया, ऐसे बनाया, ऐसे बनाया, ऐसे बनाया, ऐसे, ठीक है दोस्तों। ये जगह जो मैंने छोड़ी है इसका मतलब क्या है, जगह जो मैंने छोड़ी है इसका मतलब क्या है, इससे कोई चीज बाहर जा सकती है क्या, पहले मुझे बताओ। अरे दोस्तों जो आपकी सेल मेम्ब्रेन है, ये जो मैंने जगह छोड़ी है इसका मतलब क्या है, क्या कोई चीज बाहर जा सकती है क्या, बस मुझे ये बताओ। आप लोग ऐसे समझो इस डायग्राम को, समझ रहे हो बात को, ठीक है। अब छोटी सी बात आप लोग समझो, छोटी सी बात आप लोग समझो, ठीक है। रुको एक बार डायग्राम देखो, रुको पहले आप वो समझो, एक डायग्राम समझो पहले ना, इसके बाद में हम लोग करते हैं। डायग्राम समझो आप लोग, ये फॉस्फोलिपिड का स्ट्रक्चर समझो एक बार, है ना, फिर उसके बाद में आप समझो ये, है ना, इसको मिटा रहा हूं मैं, ठीक है। पहले एक बार आप लोग डायग्राम समझो, इधर देखो, आप लोगों से अगर पूछे कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है यानी सेल मेम्ब्रेन होती है ये कैसे अरेंज होती है, तो आप लोग बोलेंगे सर बाई लेयर। आप लोग कैसे बोलोगे, ये बाई लेयर्ड होता है, ये बाई लेयर्ड होता है। बाई लेयर्ड का मतलब क्या होता है दोस्तों, ये दो झिल्ली से बने होते हैं, दो लेयर से बने होते हैं। आप लोग बोलेंगे सर समझ में नहीं आया, इधर आओ, इधर आओ, वो स्लाइड कहाँ गई यार दोस्तों, मेरे सबसे वो स्लाइड, वो स्लाइड हट गई यार। जब मैं सोचा स्लाइड कैसे मिसमैच हो गई दोस्तों, इधर एक डायग्राम आना चाहिए था, वो डायग्राम नहीं आ पा रहा, कोई बात नहीं, मैं डायग्राम बना देता हूं, है ना, मैं वो डायग्राम बनाता हूं। इधर देखो डायग्राम देखो, इधर देखो, अगर आप लोगों से पूछे कि जो सेल मेम्ब्रेन होती है यानी कोशिका झिल्ली होती है वो कितनी लेयर की बनी होती है, आप लोग बोलोगे सर वो बाई लेयर्ड होती है। बाई लेयर्ड का मतलब क्या होता है दोस्तों, दो लेयर से बनी होती है। बात क्लियर है क्या, कोई दिक्कत नहीं है। अब दो लेयर की बनी होती है, आपको यह भी पता है कि जो आपकी सेल मेम्ब्रेन है किसकी बनी है, फॉस्फोलिपिड की। तो फॉस्फोलिपिड की दो लेयर होती है, किसकी होती है, फॉस्फोलिपिड की दो लेयर होती है, फॉस्फोलिपिड की दो लेयर होती है, ध्यान रखेंगे आप लोग, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। अब कैसे होती है, जो फॉस्फोलिपिड होता है ना, इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है, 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 इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है। नीचे दोस्तों कुछ धा-, धागेनुमा संरचना निकल रही है, ऊपर आप लोगों को ऐसे माउथ सा दिख रहा है, गोला गोला सा दिख रहा है क्या, ठीक है। तो दोस्तों इस ऊपर वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं हेड, इस ऊपर वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं हेड, और नीचे वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं टेल। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, समझ लो, फिर से समझ लो। मैंने आप लोगों को क्या बोला कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है या प्लाज्मा झिल्ली बोल लो, सेल मेम्ब्रेन होती है, वो किसकी बनी होती है, फॉस्फोलिपिड की बनी होती है। फॉस्फोलिपिड का स्ट्रक्चर देखोगे तो कुछ ऐसा होता है, ये होता है फॉस्फोलिपिड का स्ट्रक्चर, कुछ ऐसा होता है, कुछ ऐसा होता है, कुछ ऐसा होता है। तो इसमें आप लोग दो पार्ट देख पा रहे होंगे, एक तो ऊपर वाला पार्ट और एक नीचे वाला पार्ट।
क्लियर है क्या दोस्तों? ऊपर वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं हाइड्रोफिलिक, इसको हम लोग क्या बोलते हैं सर? हाइड्रोफिलिक बोलते हैं, हाइड्रोफिलिक बोलते हैं, ठीक है सर। और नीचे वाला जो पार्ट होता है ना, इसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रोफोबिक, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? हाइड्रोफोबिक इसको बोलते हैं। ये बात क्लियर है क्या? अभी मैं समझाऊंगा इसको हाइड्रोफिलिक क्यों बोलते हैं, इसको हाइड्रोफोबिक क्या बोलते हैं। सिंपल सी बात ध्यान रखो, जो आपका फॉस्फोलिपिड होता है उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है, नीचे कुछ चीजें होती है, कुछ पार्ट आपका ऊपर होता है। तो ऊपर वाले पार्ट को मैंने नाम दे दिया हेड, नीचे वाले पार्ट को नाम दे दिया मैंने टेल। आप लोगों से अगर कोई पूछे ऊपर वाला पार्ट क्या होता है, हाइड्रोफिलिक होता है या हाइड्रोफोबिक होता है, आप लोग बोलेंगे हाइड्रोफिलिक, और नीचे वाला पार्ट होता है हाइड्रोफोबिक। दोस्तों हाइड्रोफोबिक का मतलब क्या होता है बताओ? हाइड्रोफोबिक, फोबिया का मतलब क्या होता है? डर लगना। तो दोस्तों जो नीचे वाला पार्ट होता है ना, ये वाटर से क्या होता है दोस्तों? वाटर रिपेलेंट होता है, ये वाटर को प्रतिकर्षित करता है, ये लिखो वाटर को प्रतिकर्षित करता है। फोबिया का मतलब है डर, वाटर को प्रतिकर्षित करता है, ध्यान आप लोग रखेंगे। क्लियर है क्या? और जबकि जो ऊपर वाला पार्ट है वो है हाइड्रोफिलिक, ये क्या करता है? वाटर को आकर्षित करता है, वाटर को आकर्षित करता है, वाटर को आकर्षित करता है। समझ गए क्या दोस्तों? बस मुझे ये बताओ समझ गए क्या, बताओ। तो दोस्तों ये हो गई आप लोगों की सेल वॉल और ये हो गई अंदर सेल मेम्ब्रेन। तो इस सेल मेम्ब्रेन को मैं आप लोगों को दो लेयर में बना रहा हूं, है ना, दो लेयर में बना रहा हूं मैं। है पूरी की पूरी आप लोगों की क्या है, ये पूरी की पूरी सेल मेम्ब्रेन है, ये पूरी की पूरी सेल मेम्ब्रेन है, है ना। बट इसमें जो आप लोगों का फॉस्फोलिपिड होता है इसकी दो लेयर होती है ना, इसकी क्या होती है दोस्तों, दो लेयर होती है, है ना। जैसे मान लो इधर बनाता हूं, जैसे मान लो एक आपका ऐसा है तो एक आप लोगों का ऐसा है, तो पूरा का पूरा ऐसा बन गया है, ठीक है। अरे ऐसे लेयर दिख रही क्या, ऐसे लेयर दिख रही क्या? तो आप लोगों से अगर पूछा जाए कि जो सेल मेम्ब्रेन होता है वो कितना लेयर होता है, आप लोग बोलेंगे दोस्तों बाई लेयर होता है। बात क्लियर है क्या? इसके मैंने पार्ट आपको बता दिए। अब इधर समझो वो परमीबल और सेमी परमीबल का चक्कर क्या है, इधर समझो। ये आप लोगों की हो गई दोस्तों सेल वॉल, क्लियर है क्या? ये अंदर हो गई आप लोगों की सेल मेम्ब्रेन, ये अंदर हो गई आपकी सेल मेम्ब्रेन। ध्यान से आप लोग समझिएगा, क्लियर है क्या? ठीक है। अब दोस्तों जो आप लोगों की सेमी परमीबल हम लोग बात कर रहे थे, अरे क्लियर है क्या sir? Fruit and flower and seed topic एक बार करा देना। अरे यार फ्रूट फ्लावर कहां पर आ गया, वो बायोलॉजी में आएगा। जल स्नेही, ठीक है, इसको जल स्नेही बोल लो। एक ने हिंदी बताई है इसकी, सर जल स्नेही ठीक हो, लो इसको मैं लिख देता हूं जल स्नेही। और बताओ, और कोई दिक्कत, और कोई दिक्कत? चले आगे। एक व्यक्ति बोल रहा है सर बस करो सर, ऊपर से जा रहा है, ऊपर से जा रहा है कि इसमें क्या है ऊपर से जाने का यार? अगर आपके ऊपर से जा रहा है तो छोड़ देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं, छोड़ दे। ये हाइड्रोफिलिक हाइड्रोफोबिक क्या है बताओ, छोड़ दे क्या? कोई दिक्कत नहीं, छोड़ देंगे। बताओ तो दोस्तों ये पूरी की पूरी ऐसे पूरी की पूरी पूरी की पूरी क्या होगी, एक लेयर होगी और अंदर क्या होंगे, सेल के पार्ट होंगे। अरे समझ में आया नहीं आया बताओ सर। स्मॉलेस्ट सेल क्या है? माइकोप्लाज्मा स्मॉलेस्ट सेल, ठीक है, क्लियर, ठीक है। अब दोस्तों मेरी बात समझो, आप मेरी बात समझो, मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। आप लोगों का हो गया बाई लेयर। अब एक चीज आप लोग ध्यान रखोगे, जो सेल वॉल होती है ना, सेल वॉल, सेल वॉल वो किसी में पाई जाए या नहीं पाई जाए, आपको पता है एनिमल में नहीं पाई जाती, बट दोस्तों सेल मेम्ब्रेन हर प्रकार की, हर प्रकार की कोशिकाओं में होगा, हर प्रकार की कोशिकाओं में होगा, हर प्रकार की कोशिकाओं में होगा। मैं आप लोगों से क्या पूछना चाह रहा हूं, फिर से आप लोग ध्यान से समझेंगे कि जो सेल वॉल होती है वो किसी में पाई जाए या नहीं पाई जाए, सेल मेम्ब्रेन दोस्तों होगी ही होगी। सेल मेम्ब्रेन क्या होगा दोस्तों, होगी ही होगी। और ध्यान रखिए सेल वॉल हो या नहीं हो, सेल मेम्ब्रेन आप लोग का होगा ही होगा। क्लियर है क्या? क्लियर है? चले आगे, ठीक है। अब सर ऐसा क्यों है, आ जाओ मैं आपको समझाता हूं ऐसा क्यों है। दोस्तों जो सेल वॉल होती है ना आप लोगों की, ये बाहरी वाली सतह सेल वॉल, इसमें आप लोग कर लो ऐसे निशान, इसमें आप लोग कर लो दोस्तों ऐसे निशान, ऐसे कर लो थोड़ा थोड़ा, है ना, ये पूरा ही हट गया तो ऐसे कर लो आप, ऐसे कर लो, ठीक है, ठीक है। दोस्तों ये वाला आप लोग निशान देख पा रहे हो, ये वाला निशान देख पा रहे हो, उसका मतलब क्या है, कोई चीज सर अंदर आ सकती है, कोई चीज बाहर जा सकती है। ये है आपकी सेल वॉल। तो सेल वॉल की जो आप लोग की नेचर होती है वो कैसी होती है दोस्तों, सेमी परमिएबल होती है, सॉरी परमिएबल होती है। क्या होती है दोस्तों, परमिएबल होती है, पारगम्य होती है, ठीक है। लिख लो यहां पर, लिख लो क्या होती है, परमिएबल होती है, परमिएबल होती है, जिसको हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं सर, पारगम्य होती है। क्लियर दोस्तों, पारगम्य का मतलब क्या है कि दोस्तों ये आपकी एक कोशिका है, ये दूसरी कोशिका है, इस सेल वॉल से कोई चीज यहां पर आ सकती है और इस सेल वॉल से कोई चीज यहां पर आ सकती है, मतलब सेल वॉल से चीजें अंदर जा सकती है, सेल वॉल से चीजें बाहर आ सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, परमिएबल है दोस्तों, पारगम्य, ठीक है। और अगर आप लोगों से पूछा जाए, अगर आप लोगों से पूछा जाए कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है उसकी नेचर कैसी होती है, उसकी नेचर होती है दोस्तों सेमी परमेबल, सेमी परमेबल जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं अर्ध पारगम्य, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं अर्ध पारगम्य। क्लियर है क्या? यहां तक तो कोई डाउट नहीं है दोस्तों। अगर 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 आप लोगों से पूछा जाए कि जो सेल वॉल है इसका नेचर परमेबल है, ऐसे आप लोग डायग्राम बना लो, उससे याद रह जाएगा, और आप लोग की जो अंदर वाली प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसका क्या है, सेमी परमेबल है। दोस्तों मान लीजिए इस सेल के पास में कुछ इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है, कुछ इंपॉर्टेंट पोषक पदार्थ है, जैसे मान लो प्रोटीन है, जैसे मान लो अंदर यहां पर प्रोटीन है, क्लियर है, ठीक है।
दोस्तों सेमी परमेबल का मतलब क्या होता है? सेमी पर, सेमी का मतलब होता है आधा, मतलब कुछ चीजें तो होती है दोस्तों यहां से बाहर अलाउ करता है, कुछ चीजें होती है यहां से बाहर अलाउ नहीं करता। ध्यान से आप लोग समझिएगा। अरे समझ में आ रहा है मैं क्या बोलना चाह रहा हूं दोस्तों? सेमी परमेबल का मतलब क्या है? कुछ चीजें तो दोस्तों आपकी सेल मेम्ब्रेन बोलेगा कि चल जा बाहर चल जा, कुछ दोस्तों बाहर जाने नहीं देगा। बात क्लियर है या नहीं है पहले मुझे यह बताओ। सेमी परमेबल का मतलब क्या है? जो सेल मेम्ब्रेन है वो अंदर की कुछ चीजों को बोलेगा कि बाहर जा सकता है, कुछ को बाहर नहीं जाने देगा, इसलिए हम लोग इसको बोल रहे हैं सेमी परमेबल। ठीक है, अब मान लीजिए मेरे प्यारे दोस्तों कि जो आपका सेल मेम्ब्रेन है इसके अंदर कुछ आपके इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है, मान लो प्रोटीन है। अब आप लोग ध्यान रखना, मान लो प्रोटीन की यहां पर जरूरत है तो सेल मेम्ब्रेन जाने देगा क्या? नहीं जाने देगा। प्रोटीन की मान लो यहां पर जरूरत नहीं है तो सेल मेम्ब्रेन जाने देगा क्या? बिल्कुल जाने देगा। तो कुछ चीजों को जाने दे रहा है, कुछ चीजों को जाने नहीं दे रहा है। मेरे प्यारे दोस्तों अगर मान लो अगर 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 सेल मेम्ब्रेन नहीं हो तो आपके मन में क्वेश्चन आया सर अगर सेल मेम्ब्रेन नहीं हो तो तब क्या होगा? दोस्तों अगर सेल मेम्ब्रेन नहीं हो तो ये वाली चीज अगर नहीं है तो चलो मैं इसको रफ कर देता हूं, इसको रफ कर देता हूं। अब बताओ क्या होगा? क्या खाना दोस्तों बाहर चला जाएगा क्या? अरे क्या उसको कोई रोकने वाला है क्या? बताओ यार। अब केवल और केवल सेल वॉल बची है, क्या खाना कोई बाहर रोकने वाला है क्या? क्या कोई बाहर रोकने वाला है क्या? खाना चल जाएगा, चल जाएगा, चल जाएगा। दोस्तों कोशिका की डेथ हो जाएगी, कोशिका की डेथ हो जाएगी। तो सेल वॉल हो या नहीं हो, सेल वॉल हो या ना हो, सेल वॉल हो या ना हो, सेल मेम्ब्रेन जो होगा ना दोस्तों, सेल मेम्ब्रेन जो होगा वो आपका हंड्रेड परसेंट होगा, चाहे कोई सी भी सेल हो, सेल वॉल हो या ना हो, सेल मेम्ब्रेन होगा ही होगा। ठीक है, समझ में आई बात को या नहीं आई? बताओ बताओ। तो वहां पर हमने क्या कुछ उल्टा लिख दिया था शायद, है ना, इस जगह कुछ उल्टा लिख दिया था, ये नेचर। तो नेचर दोस्तों इसकी सेमी परमेबल नहीं है, इसकी नेचर है पार पारगम्य। पारगम्य का मतलब है परमेबल। ठीक है, क्लियर है दोस्तों? चलो, अरे क्लियर है क्या बताओ? यहां तक कोई समस्या हो, कोई डाउट हो तो पूछो। यहां तक कोई समस्या हो, कोई डाउट हो तो आप लोग पूछिए, फिर चलेंगे हम लोग आगे। बताओ क्लियर है सर? कोशिका झिल्ली और प्लाज्मा झिल्ली एक ही होती है क्या? अरे एक ही होती है, कितनी बार बताऊं। ठीक है, चले आगे। चलो नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, बिल्कुल ध्यान से समझिए। नेक्स्ट बात करते हैं साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य। दोस्तों अभी किसके बारे में बता रहा हूं मैं आपको? प्रोकैरियोटिक सेल के बारे में बता रहा हूं, प्रोकैरियोटिक कोशिका के बारे में बता रहा हूं। तो प्रोकैरियोटिक सेल में मैंने आपको सेल वॉल के बारे में पढ़ाया। क्या प्रोकैरियोटिक सेल में सेल वॉल होती है क्या? बिल्कुल सर आपने पढ़ाया तो होती है, बिल्कुल होती है। सेल मेम्ब्रेन होती है क्या? सेल मेम्ब्रेन तो सब में होती है, कोई ऐसा हो ही नहीं सकता जिसमें सेल मेम्ब्रेन ना हो। नेक्स्ट हम लोग बात कर रहे हैं दोस्तों साइटोप्लाज्म।
साइटोप्लाज्म में कहां पर पढ़ा रहा हूं? प्रोकैरियोटिक में पढ़ा रहा हूं। यानी प्रोकैरियोटिक में आपसे पूछा जाए साइटोप्लाज्म होता है क्या, आप लोग बोलेंगे बिल्कुल सर होता है। और जो चीजें प्रोकैरियोटिक में होती है वो यूकैरियोटिक में भी होती है, जो चीजें प्रोकैरियोटिक में होती है वो यूकैरियोटिक में भी होती है। तो साइटोप्लाज्म क्या यूकैरियोटिक में होगा क्या? बिल्कुल होगा। अब समझते हैं दोस्तों साइटोप्लाज्म क्या होता है, कोशिका द्रव्य होता क्या है। दोस्तों ये हो गई आप लोगों की कोई सेल, ये हो गई कोशिका, समझ गए। इस कोशिका के अंदर दोस्तों एक जेली टाइप का आपका सब्सटेंस होता है, एक जेली टाइप का पदार्थ होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म बोलते हैं, कोशिका द्रव्य, जिसमें मैक्सिमम पार्ट क्या होता है? वाटर होता है। तो जिस वजह से थोड़ा लिक्विड लिक्विड सा पार्ट होता है। तो आप लोग ध्यान रखेंगे सेल के अंदर, कोशिका के अंदर ऐसा कुछ लिक्विड लिक्विड सा कुछ पदार्थ होता है, इसी को हम लोग बोलते हैं साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य। तो कोशिका द्रव्य आपका क्या हो जाएगा? जैसे मान लो क्या ये आपका प्रोकैरियोटिक में होगा? बिल्कुल। यूकैरियोटिक में होगा क्या? बिल्कुल होगा। तो जैसे मान लो यूकैरियोटिक कोई सेल है, ये दोस्तों क्या हो गया? न्यूक्लियस हो गया, केंद्रक हो गया। ये अंदर वाली लेयर को क्या बोलोगे? प्लाज्मा मेम्ब्रेन, इससे बाहर वाली को सेल वॉल। तो मेरे प्यारे दोस्तों ये आपका जो न्यूक्लियस और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर जो लिक्विड भरा होता है इस जगह, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य। तो आप लोग लिख लोगे इसकी लोकेशन कहां पर है, आपकी प्लाज्मा झिल्ली यानी प्लाज्मा मेम्ब्रेन यानी सेल मेम्ब्रेन, और आपका दोस्तों जो न्यूक्लियस होता है ना, इसके बीच में जो होता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म बोलते हैं, कोशिका द्रव्य हम लोग बोलते हैं। ठीक है। अब दोस्तों एक चीज आप लोग समझेंगे यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट, आप लोगों से अगर पूछा जाए सर इसका काम क्या है साइटोप्लाज्म का, देखो इधर आओ, जैसे मान लो ये आपका सेल है, इसके अंदर लिक्विड भरा हुआ है, इसको आपने क्या बोला? साइटोप्लाज्म बोला, कोशिका द्रव्य बोला। दोस्तों मान लीजिए यहां पर कुछ न्यूट्रिएंट है, यहां पर कुछ पोषक पदार्थ है, इसको यहां से यहां पर लेके जाना है, तो ये काम किसके द्वारा होता है? साइटोप्लाज्म के द्वारा होता है, कोशिका के, ये कोशिका द्रव्य के द्वारा होता है, एक जगह से न्यूट्रिएंट को दूसरी जगह ले जाना। तो आप लोगों से अगर पूछे इसका फंक्शन क्या हो जाएगा, आप लोग लिख लीजिए फंक्शन, इसका फंक्शन लिख लिख दीजिए क्या हो जाएगा, transportation of, transportation of nutrient, transportation of nutrient, transportation of nutrient within the cell, है ना, एक सेल से दूसरे में नहीं, विद इन द सेल, सेल के अंदर ही, यानी कोशिका के अंदर, कोशिका के अंदर, कोशिका के अंदर, कोशिका के अंदर पोषक पदार्थों का, पोषक पदार्थों का परिवहन ये कौन करता है? ये करता है दोस्तों साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य। अब दोस्तों एक चीज आप लोग ध्यान रखेंगे कि जो अंदर साइटोप्लाज्म है ना, ये आपकी सेल हो गई, इसके अंदर कुछ लिक्विड लिक्विड सा भरा है, इसको आपने बोला है साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य है। दोस्तों बेसिकली ये लिक्विड नहीं होता, उसके अंदर जो लिक्विड होता है ना, उसको साइटोप्लाज्म के अंदर जो लिक्विड होता है ना, उसको हम लोग बोलते हैं साइटोसोल। उसको क्या बोलते हैं? साइटोसोल बोलते हैं। ध्यान रखो, साइटोप्लाज्म के अंदर जो लिक्विड होता है उसको साइटोसोल बोलते हैं। तो फिर साइटोप्लाज्म क्या है, एक थोड़ा सा हैवी सा जेली टाइप का स्ट्रक्चर है, तो जेली में कुछ लिक्विड होता है ना, उसको तो आपने बोल दिया साइटोसोल, ठीक है। और आपका जो जेली टाइप का स्ट्रक्चर है ना दोस्तों, इसकी जो बाहरी वाली परत है और इसकी जो अंदर वाली परत है, इसका नाम क्या है, ध्यान आप लोग रखेंगे। तो दोस्तों इसकी जो भीतरी वाली परत होती है ना, इसकी जो इनर सरफेस होती है, भीतरी वाली जो परत होती है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंडोप्लाज्म। क्या बोलते हैं, एंडोप्लाज्म। और जो बाहरी वाली जो परत होती है उसको हम लोग बोलते हैं एक्टोप्लाज्म, या आप लोग इसको कॉर्टेक्स के नाम से भी जानते हो। जैसे किडनी में, किडनी का जो भारी वाला पार्ट है इसको आपने कॉर्टेक्स बोला था ना, अंदर वाले को मेडुला बोला था। तो यहां पर भी दोस्तों सेल के अंदर कुछ जेली टाइप का स्ट्रक्चर पाया जा रहा है, जेली टाइप का स्ट्रक्चर पाया जा रहा है। तो इस जेली वाले स्ट्रक्चर की अगर हम लोग बात करें, इसकी जो बाहरी वाली लेयर होगी ना, है ना, इसको तो हम लोग बोलेंगे क्या, कॉर्टेक्स। और इसकी जो अंदर वाली लेयर होगी इसको हम लोग बोलेंगे एंडोप्लाज्म। और इस आपके साइटोप्लाज्म के अंदर जो लिक्विड होगा ना, जो तरल पदार्थ होगा, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, साइटोसॉल बोलेंगे। क्या बोलेंगे, साइटोसॉल बोलेंगे। ठीक है, तो ये चीज आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं आपके साइटोप्लाज्म के बारे में कुछ और भी चीजें। साइटोप्लाज्म क्या कर रहा है दोस्तों, ये अंदर आपका जो सेल है, सेल के अंदर जो तरल पदार्थ भरा हुआ है, जो जेली टाइप का भरा हुआ है, उसको साइटोप्लाज्म बोल रहे हैं। इस साइटोप्लाज्म में तो दोस्तों आपकी क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया है आप लोगों का दोस्तों, और हम लोग बात करेंगे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, है ना। जितने भी आपके अंदर कोशिका के अंग है, अंदर जो कोशिका के अंग है वो बेसिकली कहां पर रहते हैं, साइटोप्लाज्म में रहते हैं दोस्तों, कोशिका द्रव्य में रहते हैं। और ये कोशिका द्रव्य क्या करता है दोस्तों, उन्हें क्षति होने से, उनमें डैमेज होने से बचाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं क्रोमोसोम। दोस्तों मैंने आप लोगों को क्या क्या चीजें पढ़ाई है जरा कमेंट करके बताओ। सेल वॉल पढ़ाई है क्या? सेल वॉल, बिल्कुल सर सेल वॉल आपने पढ़ाई है। क्या मैंने सेल मेम्ब्रेन पढ़ा है क्या? बिल्कुल सर आपने सेल मेम्ब्रेन भी पढ़ा है। मैंने क्या आप लोगों को साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य पढ़ा है क्या? बिल्कुल सर आपको ने साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य पढ़ा है। अब मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं दोस्तों क्रोमोसोम। अब मैं आपको पढ़ा रहा हूं क्रोमोसोम, ये लास्ट है दोस्तों। क्या मैंने यहां पर माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ाया क्या? नहीं पढ़ाया। सर लाइसोसोम पढ़ाया क्या? नहीं पढ़ाया। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पढ़ाया क्या? नहीं पढ़ाया। तो दोस्तों वो वाली चीजें, क्या गोल्जी बॉडी पढ़ाया क्या? नहीं पढ़ाया। क्या मैंने आप लोगों को दोस्तों लाइसोसोम पढ़ाया? नहीं पढ़ाया। तो वो सारी चीजें आप लोगों के प्रोकैरियोटिक में नहीं पाई जाती है। प्रोकैरियोटिक में केवल आपका सेल वॉल पाया जाता है, सेल मेम्ब्रेन पाया जाता है, साइटोप्लाज्म पाया जाता है, क्रोमोसोम पाया जाता है। एक चीज और पाई जाती है, उसकी थोड़ी देर बाद में चर्चा करेंगे। अभी के लिए आप लोग ध्यान रखेंगे चार चीजें पाई जाती है। ठीक है, तो तीन के बारे में मैं आपको पढ़ा चुका हूं, क्रोमोसोम के बारे में पढ़ते हैं। आ जाओ हेडिंग डाल लो, क्रोमोसोम क्या होता है। देखो इधर आओ दोस्तों, कोई भी सेल होती है ना, कोई भी सेल होती है, कोशिका होती है, क्लियर है? ठीक है। अगर हम लोग बात करें यूकैरियोटिक सेल की, यूकैरियोटिक कोशिका की, तो उसमें न्यूक्लियस होता है क्या, केंद्रक होता है क्या? बिल्कुल होता है। तो दोस्तों इस न्यूक्लियस के अंदर, न्यूक्लियस के अंदर ऐसे धागेनुमा ऐसी संरचना होती है, ऐसे धागेनुमा ऐसी संरचना होती है, धागेनुमा, धागेनुमा ऐसी संरचना होती है। ठीक है दोस्तों, जो धागेनुमा संरचना होती है इसी को हम लोग बोलते हैं क्रोमोसोम, इसी को हम लोग बोलते हैं क्रोमोसोम।
अब आपके मन में एक क्वेश्चन आएगा, आपके मन में एक क्वेश्चन आएगा, क्या सर बताऊं क्या आ रहा होगा कि जो प्रोकैरियोटिक सेल है, प्रोकैरियोटिक कोशिका है सर, उसमें तो न्यूक्लियस होता ही नहीं है, उसमें तो केंद्रक होता ही नहीं है। बिल्कुल सही बात है, लेकिन दोस्तों उसमें क्रोमोसोम होगा क्या? बिल्कुल होगा, बट उसमें न्यूक्लियस में नहीं होगा, केंद्रक में नहीं होगा। यहां पर ऐसे फैला फैला सा होगा, ऐसा फैल लो, इसको हटा देता हूं, लो लो ऐसा हटा देता हूं, लो, ठीक है, उसमें ऐसा होगा। और जो यूकैरियोटिक सेल होगी, यूकैरियोटिक कोशिका, उसमें कहां पर होगा? न्यूक्लियस के अंदर होगा, केंद्रक के अंदर होगा। तो दोस्तों न्यूक्लियस के अंदर, केंद्रक के अंदर कुछ ऐसे धागे नुमा संरचना होती है, इसी को हम लोग बोलते हैं क्रोमोसोम। ठीक है सर, ये क्रोमोसोम किससे मिलके बनता है? क्रोमोसोम बनता है दोस्तों डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन से मिलके बनता है। दोस्तों क्रो, इसका क्रोमोसोम किससे मिलके बनता है? डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन से मिलके बनता है। ये चीज आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है, ठीक है। अगर बात करें ह्यूमन में, अगर बात करें ह्यूमन में ये क्रोमोसोम कितने पाए जाते हैं, तो दोस्तों क्रोमोसोम को अगर आप लोग ध्यान से देखोगे दोस्तों, देखो ये एक, ये एक, तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, टोटल कितने क्रोमोसोम होते हैं दोस्तों? छियालीस क्रोमोसोम होते हैं। कितने होते हैं? छियालीस क्रोमोसोम होते हैं। चलो ठीक है सर। और आपको पता है क्रोमोसोम किसमें पाए जाते हैं? जोड़े में पाए जाते हैं। देखो ये एक जोड़ा, ये एक जोड़ा, ये एक जोड़ा, ऐसे करके दोस्तों टोटल जोड़े कितने हैं? तेईस जोड़े हैं। टोटल जोड़े कितने हैं? तेईस जोड़े हैं। तो अगर आप लोगों से पूछे ह्यूमंस में क्रोमोसोम कितने पाए जाते हैं, तेईस पेयर, या फिर संख्या पूछे तो आप लोग बोल सकते हो छियालीस क्रोमोसोम, है ना दोस्तों। ये दिखते कैसे बताऊं, थोड़ा सा बड़ा करके देखो, इधर आओ, ये देखो ऐसे होता है, ये आपको बहुत बड़ा करके बताया। सर आपकी सेल है, सेल के अंदर न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर आप लोग के क्रोमोसोम, उसको बड़ा करके देखोगे तो दोस्तों कुछ ऐसा दिखेगा। तो आपको क्या ध्यान रखना है, जो आपका डीएनए होता है ना, कल मैंने आपको बताया था डीएनए क्या होता है, जेनेटिक सब्सटेंस होता है, आनुवंशिक पदार्थ होता है। मतलब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जो कुछ कैरेक्टरिस्टिक जारी है वो किसकी वजह से जाती है दोस्तों, डीएनए की वजह से जाती है। और ये डीएनए कहां पर है दोस्तों, इस क्रोमोसोम में है। समझ में आ गई बात को, कोई दिक्कत? अगर आप लोगों से पूछे ह्यूमंस में क्रोमोसोम कितने होते हैं, छियालीस, छियालीस का मतलब दोस्तों तेईस जोड़े। सर आप लोगों से अलग अलग में पूछा जाता है, बताओ कुत्ते में कितने होते हैं, आपके चिंपांजी में कितने होते हैं, तो मैं आप लोगों को कुछ तीन चार बता रहा हूं जो आप लोगों से एग्जाम में पूछे जाते हैं। आ जाओ, तो सबसे पहले आप लोग ध्यान रखेंगे दोस्तों ह्यूमन में, ह्यूमन में आपको पता है टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं छियालीस, और आप लोगों से जोड़े पूछे तो आप लोग का हो जाएगा तेईस। अगर आप लोगों से चिंपांजी में पूछे, चिंपांजी में होता है अड़तालीस, अगर आप लोगों से जोड़े पूछे तो आप लोग बोलेंगे चौबीस पेयर। डॉग में कितने होते हैं दोस्तों, अड़सठ, अगर आप लोगों से पेयर पूछे तो उनतालीस पेयर। ये तीन चीजें तो आप लोग ध्यान रखना ही रखना। मटर के पौधे में पूछे तो मटर के पौधे में होते हैं दोस्तों सेवन पेयर है ना, सेवन पेयर यानी सात जोड़े।
अगर आप लोगों से पूछो सबसे ज्यादा क्रोमोसोम किसमें पाए जाते हैं, दोस्तों सबसे ज्यादा क्रोमोसोम पाए जाते हैं 630 पेयर। 630 पेयर बोले तो दोस्तों 1260 क्रोमोसोम। सबसे ज्यादा क्रोमोसोम अगर आप लोगों से पूछा जाए कि किसकी सेल में पाए जाते हैं, किसकी कोशिका में, तो दोस्तों एक प्लांट है जिसका नाम है ऑफिगोलोसम रेटिकुलेटम। ये एक प्लांट है, ये एक पौधा है, इसकी एक सेल में, एक कोशिका में दोस्तों 1260 क्रोमोसोम पाए जाते हैं। अगर पेयर पूछा जाए तो दोस्तों 630 पेयर, तो ये आपका हाईएस्ट है। अगर आप लोगों से पूछा जाए किसकी कोशिका में सबसे कम क्रोमोसोम पाए जाते हैं, तो दोस्तों ये एक आंट है, एक चींटी है जिसका नाम है मायरेमेसिका पिलोसिला। ये कहां पर पाई जाती है सर? ये ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है। अगर बात करें इस चींटी के एक सेल में, एक कोशिका में कितने क्रोमोसोम पाए जाते हैं दोस्तों, केवल और केवल एक पेयर। एक पेयर का मतलब हो गया दोस्तों दो क्रोमोसोम, ठीक है। तो ये सबसे कम क्रोमोसोम है और ये आपके सबसे ज्यादा क्रोमोसोम है, दोनों आप लोग ध्यान रखिएगा। कहानी क्लियर है, कोई दिक्कत? तो यहां तक आज हम लोग बात रखते हैं। अब देखो मैंने आपको क्या क्या पढ़ाया, ध्यान से समझो, ध्यान से समझ लो। हमने आज प्रोकैरियोटिक सेल पढ़ी थी, ठीक है। प्रोकैरियोटिक में मैंने क्या पढ़ाया? सेल वॉल पढ़ाया क्या? बिल्कुल सर। क्या मैंने सेल मेम्ब्रेन पढ़ाया क्या? बिल्कुल सर। और मैंने आपको क्या बताया? साइटोप्लाज्म पढ़ाया क्या? बिल्कुल सर। क्या मैंने आपको क्रोमोसोम पढ़ाया क्या? बिल्कुल सर। तो आप लोगों से अगर पूछा जाए कि क्या प्रोकैरियोटिक में सेल वॉल पाई जाती है? बिल्कुल। सेल मेम्ब्रेन पाई जाती है? बिल्कुल। साइटोप्लाज्म पाया जाता है? बिल्कुल। क्रोमोसोम पाया जाता है? बिल्कुल। इसके अलावा पूछ ले माइटोकॉन्ड्रिया? नहीं सर। लाइसोसोम? नहीं सर। गोल्जी बॉडी? नहीं सर। दोस्तों एक चीज और पाई जाती है, हालांकि मैं उसको बाद में लिखवाता, बट अभी आप लोग लिख लो, इसमें दोस्तों राइबोसोम भी पाया जाता है, इसको राइबोसोम भी पाया जाता है। दोस्तों कल हम लोग पढ़ेंगे राइबोसोम के बारे में, तब मैं आपको बताऊंगा कि राइबोसोम दो प्रकार के होते हैं, एक तो सेवेंटी एस और एक एटी एस। तो आप लोगों से पूछा जाए प्रोकैरियोटिक में राइबोसोम पाए जाते हैं, बिल्कुल पाए जाते हैं। कौन से वाले राइबोसोम पाए जाते हैं? सेवेंटी एस वाले, एटी एस वाले, सेवेंटी एस वाले। इसको डिटेल में हम लोग समझेंगे कल, टेंशन मत लो। तो आपको क्या क्या चीजें ध्यान रखनी है प्रोकैरियोटिक सेल में? Cell wall, cell membrane, cytoplasm, chromosome और आपके राइबोसोम। इसके अलावा ना माइटोकॉन्ड्रिया, ना गोल्जी बॉडी, ना लाइसोसोम और कुछ भी नहीं पाया जाता। क्या ये सभी चीजें आपकी यूकैरियोटिक में पाई जाती है क्या? बिल्कुल यूकैरियोटिक में ये सारी चीजें पाई जाती है, cell wall, cell membrane, cytoplasm, ribosome, सब कुछ पाया जाता है। बट ध्यान रखेंगे जो एनिमल होते हैं, जंतु होते हैं, उनमें सेल वॉल नहीं पाई जाती है, बाकी सारी चीजें पाई जाएगी। ठीक है, बताओ।
पहली बात तो देखो, पूजा जी बोल रही है सर आपने रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट का पीडीएफ नहीं दिया, मैं दो बजे टेस्ट देने नहीं आऊंगी। तो आप लोग अगर टेस्ट देने नहीं आ रहे हो तो इसमें आपका घाटा मेरा नहीं है, है ना। तो मतलब देखो कुछ बच्चे कैसे बोल रहे हैं, देखो मैं आप जैसे मैं आपको कल बोलूं अरे मैं कल से नहीं पढ़ाऊंगा, तो कितनी गलत बात है ना ये। मतलब किस बात का ईगो है मुझ में जो मैं आपको बोलूंगा अरे मैं तो नहीं पढ़ाऊंगा आप जैसों को, ये क्या बात हुई। तो इसमें एक लड़की बोल रही है सर आपने कल पीडीएफ नहीं डाली तो मैं दो बजे का टेस्ट देने नहीं आऊंगी। पहली बात तो दोस्तों पीडीएफ नहीं डली तो हो सकता है कोई भूल गया हो, तो अभी मैं चेक करा लूंगा। दूसरी बात आपने बोला कि सर मैं टेस्ट देने नहीं आऊंगी, तो उससे मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप मत आओ, मतलब आपका लॉस है मेरा लॉस नहीं है उसमें कि अगर आप टेस्ट देने नहीं आ रहे तो। तो आप ऐसे भी बोल सकते थे इसको कि सर पीडीएफ नहीं डली है प्लीज चेक करिए, मैं वेट कर रही हूँ। तो ऑब्वियसली बात है मैं तब भी डलवाता, डलवाऊंगा तब भी, बट this shows मतलब आप कितने एरोगेंट हो रहे हैं। ठीक है, और बताओ, और बताइए सर, प्लांट सेल वॉल किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की बनी होती है, सुमित जी बताया ना आपको। और बताओ। ठीक है, तो दोस्तों सेल वॉल को थोड़ा सा क्लियर कर लेना। मैंने सेल वॉल में आप लोगों को जो लिख दिया था बाद में मैंने उसको क्लियर कर दिया। जो सेल मेम्ब्रेन होती है वो आपकी सेमी परमेबल है और सेल वॉल जो होती है आपकी परमेबल होती है। ठीक है, और बताइए, और कोई डाउट आज से रिलेटेड कोई भी डाउट है वो बताओ। सर डिवीजन होता है क्या? सेल डिवीजन पढ़ाएंगे, टेंशन मत लो आप। सर केंद्रक नहीं पाया जाता है प्रोकैरियोटिक में, तभी तो मैंने ये लिखा है केवल ये चार चीजें पाई जाती है, cell wall, cell membrane, cytoplasm और आप लोगों का क्रोमोसोम, और साथ में मैंने राइबोसोम। ये पांच चीजें पाई जाती है, cell wall, cell membrane, cytoplasm, chromosome और आप लोगों का राइबोसोम। इसके अलावा कुछ नहीं पाया जाता। और बताइए, Cell wall plant fungus bacteria, अपवाद बैक्टीरिया जिसमें सेल वॉल नहीं होती बैक्टीरिया, क्या बात है अमित यादव जी। ठीक है, तो इसमें आप लोगों का बहुत बहुत आप लोग का आसान चैप्टर था। अगर आप लोग सीक्वेंस से इसको पढ़ते हो तो कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। हमने आज पूरा सीक्वेंस से पढ़ा है और इसी सीक्वेंस में आप लोग पढ़िए। ठीक है, चलिए तो दोस्तों आज के लिए इतना रखते हैं। एक बजे मैं आप लोगों के चैप्टर वाइज एमसीक्यू करवाता हूं, इसको मिस ना करें। सॉरी, दो बजे चैप्टर वाइज एमसीक्यू करवाता हूं, एक बजे मैं आप लोगों को मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करवाता हूं। ठीक है, ध्यान आप लोग रखें। हजारों बच्चों में आप लोग अपनी रैंक जांच कर सकते हैं, यहां पर आपको अपनी रैंक भी मिलती है। तो क्या करना है, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करें, गोल सेलेक्ट करें, एसएससी एग्जाम्स इसके स्पेशल क्लासेस में आइए। दोस्तों मेरा नाम सर्च करिए नीरज जांगिड़, मुझे फॉलो करो, स्पेशल क्लास में आपको क्लास मिल जाएगी। जो भी क्लास आप लोग खोलोगे आप लोगों से पहले कोड पूछा जाता है, तो कोड आप लोग लगाएंगे नीरज इलेवन और आप लोग कर देंगे अनलॉक। ठीक है, आप लोग दोस्तों Unacademy में सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, अभी एक साल पे आप लोग को मिल रहा है चार महीने का एक्स्ट्रा। ठीक है, आप लोगों को मैं बताऊं, एसएससी बैंक का कॉम्बो पहले दस हजार दो सौ का था, अब सात हजार नौ सौ निन्यानवे मिल रहा है। आप लोग नीरज इलेवन कोड लगा के आप लोग ले सकते हो। और सब्सक्रिप्शन में ऐसा नहीं है एक ही सब्जेक्ट मिलेंगे दोस्तों, सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, हर क्लास की बेहतरीन पीडीएफ मिलेगी आप लोगों को, सभी टीचर्स की सारी क्लास मिलेगी, अनलिमिटेड एक्सेस है, कितनी बार देख लो, बाइलिंगुअल कंटेंट है, जो कोर्स कंप्लीट हो चुके हैं वो भी आप लोग देख सकते हो, वीकली आपको टेस्ट सीरीज में मिलेगी, ठीक है। तो एसएससी एग्जाम्स का गेट सब्सक्रिप्शन करिए, यहां पर आपके पास में प्राइस है, कोड लगाइए नीरज ग्यारह और आप लोगों को डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, thank you so much, take care, मिलते हैं दोपहर एक बजे वाली क्लास में, टेक केयर।